हेलो एवरीवन, आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो सावन का महीना चल रहा है और इस समय प्याज लहसुन भी बंद रहता है बहुतों के घर पे। तो आज मैं सावन somwari के व्रत में आप क्या खा सकते हैं उसके लिए कुछ रेसिपी लेकर के आई हूँ और आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं गर्म दूध में थोड़ा सा केसर डाल करके इसे भिगो कर रख दे रही हूँ ताकि वो अच्छे से कलर आ जाए इसका। और साइड में मैंने रखा है ये, जिसका नाम है बार्नयार्ड मिलेट्स और समाकी चावल, samakrice. तो इससे आज मैं रेसिपी बना रही हूँ जो कि आप व्रत में आसानी से खा सकते हैं और भी कोई व्रत करेंगे तब भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ गरम मसाले डाल रही हूँ, दालचीनी एक फूल वाला, एक इलायची, 2 लौंग, तेज़ पत्ता, 1 चम्मच घी। अब जो इसी में बार्नयार्ड मिलेट्स यानी samakrice को धो करके डालेंगे। धो करके इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि आप व्रत में बनाएंगे तो इसे फ्रेश शुद्ध करके ही बनाएंगे। अब यहाँ पर मैं कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पर हल्दी डाल सकते हैं या फिर बीट का इस्तेमाल कर सकते हैं, गाजर का इस्तेमाल कर सकते हैं कलर के लिए। मैं यहाँ पर केक बनाने वाला कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ और इससे बहुत ही अच्छा कलरफुल दिखता है, बस इसी कारण से मैंने कलर ऐड किया है। तो ये जो मैं बना रही हूँ इसे कहते हैं जर्दा पुलाव। जर्दा पुलाव में राइस जो है लंबे वाले होते हैं, पर यहाँ पर मैं व्रत के लिए बना रही हूँ तो इसे मैंने समा के चावल से बनाया है, जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं और आपको वही टेस्ट मिलेगा, बिल्कुल वैसे ही लगेगा। तो अब जो है यहाँ पर राइस थोड़ी पक चुकी है तो उसे हम उसका पानी जो है ड्रेन कर लेंगे। अब यहाँ पर कढ़ाई को धो करके फिर से इसमें 4 चम्मच घी डाल करके यहाँ पर काजू, किशमिश और पिस्ता बादाम को अच्छे से भून लेंगे। अब यहाँ तक अगर आपने वीडियो को देख ही लिया है तो मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स जो है भुन चुके हैं और केसर ने भी अपना कलर छोड़ दिया है। देखिए कितना बढ़िया कलर आ चुका है। अब यहाँ पर मैं हाफ कप चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। हाफ कप मैंने राइस लिया है, हाफ कप चीनी भी डाल रही हूँ और यहाँ पर केसर वाला दूध भी डाल दे रही हूँ और इन सबको अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। मिक्स करने के बाद इसमें जो हमने समा राइस को अलग से बॉईल कर रखा था उसे इसमें डाल देंगे। तो समा राइस को आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, वो जल्दी से पक जाता है और एकदम से घुल जाएगा, इसीलिए उसे लगातार चलाते रहें और देखते रहें। यहाँ पर तेज़पत्ता और जो बड़े खड़े मसाले हैं उसे निकाल देंगे क्योंकि वो मुंह में पड़ेंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे, इसीलिए सबको निकाल देना है। अब samakrice की बहुत सारी बेनिफिट है, ये लो कार्ब होते हैं, इसमें कैल्शियम भी होता है और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कर ले। थोड़ा ही खाएंगे तो आपको लगेगा कि आपका पेट भरा भरा है, तो इसे ज़रूर खाएं। तो इसी वजह से इसे व्रत में खाया जाता है क्योंकि इसका एक तो ये falahar है, ऊपर से ये हमारे शरीर में इतनी एनर्जी देता है कि हमें कुछ और खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है।
तो यहाँ पर समा राइस को मैंने डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो चीनी की मिठास है वो इसमें मिक्स हो जाए। वैसे तो मैं चीनी नहीं डालना चाहती थी, लेकिन ये वीडियो में चीनी का इस्तेमाल ही हो रखा था तो मैंने भी चीनी का इस्तेमाल कर दिया। चीनी के जगह आप खांड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज तो मैंने चीनी से बना दिया, पर मैं नेक्स्ट टाइम ज़रूर गुड़ और मिश्री से बनाऊंगी। तो यहाँ पर इसे थोड़ी देर पकने देंगे क्योंकि अभी इसके अंदर जो मिठास है वो जानी बाकी है, क्योंकि हमने पहले पानी में बॉईल कर रखा था। तो अब इसे उसके अंदर इसकी मिठास को जाना ज़रूरी है। यहाँ पर कुछ कुछ लड्डू की तरह, लड्डू जो हम बेसन के मोतीचूर लड्डू बनाते हैं, बस कुछ इस तरह से दिख रहा था। तो ये एकदम टेस्ट तो वैसा नहीं है, लेकिन देखने में ज़रूर वैसा ही दिख रहा था और खाने में बहुत ही अच्छा लगा। एक बार जब आप इस तरह से बना करके खाएंगे तो आपको भी पता चलेगा ये कितना आसान है बनाना। आप चाहे तो एक बार में ही बॉईल कर सकते हैं, अगर आपको सूखा सूखा नहीं चाहिए, गीला से कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इजीली आप एक बार में ही बॉईल करें। चीनी और काजू किशमिश ये सारे कुछ डालें और पका के खा लें। तो ये बहुत ईजी टू कुक है और हेल्दी है। मिलेट्स है हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, तो इसे आप ज़रूर खाएं। व्रत में खाया जाता है, ये falahar है। तो falahar रेसिपी इस sawan में मैं लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए। तो वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसे थोड़ी देर खुले में छोड़ देंगे तो ये एकदम से ड्राई हो जाएगी, खिली खिली बन जाएगी। मैंने यहाँ गर्मा गर्म सर्व किया तो ये थोड़ी चिपचिपी सी दिख रही है। तो ठंडा होने के बाद ये खिला खिला सा हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।